नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम indrakesh और आप देख रहे हैं indrakesh computer word YouTube channel. तो चलिए आज के टॉपिक में हम कवर करेंगे एक्सेल के अंदर आप कैसे किसी भी स्टूडेंट के एग्ज़ाम के बाद उसके डेटा के हिसाब से आप उनका total percentage, result and grade out कर सकते हैं एक्सेल के अंदर। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कि हमारे पास यहाँ पे देखिए कुछ स्टूडेंट के डेटा है। इस डेटा में मैंने उनके हिंदी, इंग्लिश, मैथ के टोटल किए हैं और उनका Percentage, Result और Grade आउटपुट किया है। तो यहाँ हमें ये जानना है कि ये कैसे काम करता है और कैसे आप इसका यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं यहाँ पे चेंज करके दिखाता हूँ कि ये फार्मूला वाकई में काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो देखेंगे आप, सबसे पहले यहाँ मैं आपको बता दूँ, Grade में हमारे यहाँ फार्मूला ये लिखा हुआ है कि यदि आपका जो Percentage है, ये आपका जो I6 है, ये I6 आपका Percentage के लिए है। Percentage जब 60 होगा तो ए Grade, 50 होगा तो बी Grade, 45 होगा सी Grade और 35 होगा तो पास, अगर उससे कम होगा तो फेल। तो यहाँ 60 या 60 से ज़्यादा, 50 या 50 से ज़्यादा, 45 या 45 से ज़्यादा, 35 या 35 से ज़्यादा आपका जो है होगा। तो अब यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि जो टोटल मेरा आया है उसके हिसाब से यहाँ जो Percentage निकल के आ रहा है, इस Percentage के हिसाब से Grade मेरा सही आ रहा है। अगर मैं इसके अंदर कोई भी चेंज करके नंबर कम करूँ तो ये हमारा जो है फेल के कैटेगरी में कब आएगा, जब ये 35 से नीचे का Percentage प्राप्त करेगा। तो मैं यहाँ कुछ नंबर इसमें चेंज कर रहा हूँ। जैसे मैंने इसको 30 नंबर टाइप कर दिया, तो 30 नंबर टाइप करने से कितना आ गया, ये देखिए, ये आपका 43 आ गया। तो 43 पे क्या हो गया, ये अभी पास है, Grade इसको नहीं मिला है लेकिन पास है। अगर ये नंबर और कम हो जाए तो आप देखिए ऑटोमेटिक ये फेल हो जाएगा। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ नंबर इसके कम किए तो इसका जो Percentage है वो आपका 35 के नीचे आया और इसका Result भी फेल हो गया, इसका Grade भी फेल हो गया। अर्थात ये फार्मूला ऑटोमेटिक काम कर रहा है और जैसे ही आप नंबर यहाँ पे अपडेट करते हैं ऑटोमेटिक आप देखेंगे यहाँ पे ये ऑटोमेटिक Result आपका चेंज हो जाता है। तो ये फार्मूला लगाना और इसको निकालना बहुत आसान है। और ये सारे फार्मूले जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं मैं अभी दोबारा आपको फिर से लगा के दिखाऊंगा। प्लस इस सारे फार्मूले को आप डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से नोट भी कर सकते हैं और यहाँ भी आप जो है नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इन सभी फार्मूलों को हटा देता हूँ। हटाने के बाद अब आपको बताता हूँ कि आप कैसे टोटल निकालेंगे। तो देखिए एक्सेल के अंदर कैलकुलेशन करने के लिए आपको टोटल निकालने का सबसे आसान तरीका होता है कि जहां डेटा हो या तो आप उसका एड्रेस लिखें और या तो आप वहां क्लिक कर दें। तो सबसे पहले आपको इक्वल लगा देना है। फार्मूला लगाने के पहले इक्वल कंपलसरी है एक्सेल के अंदर, ये बात ध्यान रखें।
अब यहाँ पे अगर मुझे यहाँ पे 30 को जोड़ना है तो 30 जोड़ने के लिए मुझे एक गलती कभी नहीं करना है। अर्थात अगर हम ये सोचें कि मैं यहाँ पे 30 को लिख दूँ और मुझे 80 जोड़ना है, तो फिर मैंने यहाँ प्लस लगा के 80 को लिख दिया और फिर मैंने यहाँ पे प्लस लगा के जो है 20 को लिख दिया, तो ये टोटल तो आएगा, टोटल आपका आएगा, लेकिन ये सिर्फ एक सेल का सही कैलकुलेशन करेगा, बाकी सेल में ये काम नहीं करेगा। ये देखिए जैसे मैंने इसको ड्रैग करके नीचे तक ले गए तो ये सबका सब उतना आ रहा है, अर्थात ये जो आपका टोटल आ रहा है ये टोटल टेक्निक एक्सेल में नहीं चलेगा। इसके लिए फार्मूला यूज करना पड़ेगा और फार्मूला के लिए सेल एड्रेस कंपलसरी है और सेल एड्रेस या तो टाइप करो या तो क्लिक करके आप वहाँ से ले सकते हैं। जैसे अब मुझे यहाँ पे इसे जोड़ना है 30 को, तो मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा देखिए यहाँ पे ई नंबर आपका क्या आ रहा है कॉलम, और यहाँ 6 नंबर आपका रो आ रहा है, अर्थात यहाँ पे E6 इसका एड्रेस इसने उठा लिया। फिर जैसे हम यहाँ पे प्लस करके फिर जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया देखिए इसने उसका एड्रेस उठा लिया। या तो हम इसको प्लस लगा के लिखें, अर्थात अगर मुझे यहाँ पे मैथ का नंबर जोड़ना है तो G6 मैं यहाँ पे टाइप भी कर सकता हूँ, जैसे G लिख के 6 लिख देंगे तब भी वो वहाँ पे ले लेगा। और उसके बाद जैसे इंटर करेंगे टोटल आएगा, टोटल के बाद जैसे ही आप इसको ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे टोटली आपका ये कैलकुलेट हो जाएगा, सबका अपना अपना, ऐसा नहीं कि एक में ही सबका टोटल आ जाए। अब यही चीज़ आप Percentage निकालेंगे तो Percentage के लिए टोटल जो टोटल होता है, टोटल में आप क्या करेंगे, पूर्णांक का भाग देंगे। तो पूर्णांक आपका क्या होगा, आपने 3 सब्जेक्ट लिया है तो पूर्णांक आपका कितना होगा, 300 होगा। तो मैं यहाँ पे पूर्णांक दे देता हूँ कितना, 300, और उसके अंदर आपको इंटू करना है। आपको यहाँ देखिए अभी आब्लिक नहीं हुआ तो आब्लिक करेंगे क्योंकि मुझे भागे करना है, और इंटू 100 कर देंगे। तो जैसे 100 करके इंटर करेंगे देखेंगे इसका क्या आ गया, Percentage आ गया। अब यहाँ पे हम इसे ड्रैग करके या डबल क्लिक करके भी नीचे तक फार्मूला ले जा सकते हैं। अब आगे Result निकालना है, तो Result निकालने के लिए हमें यहाँ पे कंडीशन देना होगा। कंडीशन क्या है कि यदि कोई भी कैंडिडेट या कोई भी स्टूडेंट आपका 35 या 30 जितना आप सेट करना चाहते हैं उससे ज़्यादा होगा तो उसे आप पास मानेंगे, लेकिन अगर वो उससे कम होगा तो उसे आप फेल मानेंगे। तो इस कंडीशन को देखा जाए तो इसमें दो दो बातें एक साथ आ रही है कि इतना हो तो पास नहीं तो फेल। तो यहाँ एक इफ़ नाम का फार्मूला लगेगा। तो इफ़ लगा के आप ब्रैकेट को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अब ये आपसे लॉजिक टेस्ट पूछेगा, तो लॉजिक टेस्ट के हिसाब से आपका कंडीशन ये है कि यदि हमारा Percentage, तो Percentage पे क्लिक कर दीजिए, क्या हो, ग्रेटर देन इक्वल टू 35, अर्थात यदि हमारा Percentage 35 या उससे ज़्यादा होगा तो हम क्या करेंगे, पास कर देंगे। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर पास, फिर डबल इन्वर्टेड कामा, फिर कामा, फिर डबल इन्वर्टेड कामा, फिर आप क्या, अगर नहीं होगा तो फेल, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए फेल, लिख के फिर डबल इन्वर्टेड कामा, फिर आपको ब्रैकेट बंद कर देना है। तो ब्रैकेट बंद करके जैसे आप इंटर करेंगे आप देखेंगे ये आपको Result दे देगा पास और फेल के रूप में। तो इसमें सभी पास हैं, क्यों कि किसी का भी जो है Percentage 35 या उससे कम नहीं है। तो अगर मैं इसको कम करूं तो आप इसका Result देख सकते हैं कि ये फेल कर देगा। जैसे मैं इसमें जाके Result को फेल करने के लिए अपडेट करता हूं तो देखिए अभी यहाँ 46 आ रहा, फिर से मैंने इसमें जाके Result अपडेट किया, देखिए जैसे 36 आ रहा। अब यहाँ पे जाके मैं फिर से यहाँ पे कुछ Result अपडेट कर दिया तो देखिए ऑटोमेटिक क्या हो गया, 24 और ये फेल हो गया। तो ये ऑटोमेटिक काम करता रहेगा। अब Grade निकालना है तो Grade के लिए आपको एक फार्मूला लगाना है, क्या, फिर से वही कंडीशन, क्या, if के बाद आपका कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि जो हमारा Percentage है यदि आपका greater than or equal to 60 है, यदि Percentage हमारा 60 या 60 से ज़्यादा है तो हम ए Grade देंगे। तो ए Grade को डबल इन्वर्टेड कामा में, फिर कामा, फिर आप इफ लगाइए, फिर आप ब्रैकेट लगाइए, फिर आप Percentage को चेक कर रहे हैं तो Percentage पे क्लिक करिए, percentage is greater than equal to 50 होगा तो कामा, डबल इन्वर्टेड कामा, फिर आप उसको क्या देंगे, बी Grade, तो आप यहाँ पे बी लिखिए, फिर डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज करके फिर कामा, फिर इफ आप लगाएंगे, फिर आप ब्रैकेट लगाएंगे, फिर आपको चेक करना है तीसरा कंडीशन कि यदि हमारा percentage is greater than equal to 45 होगा तो कामा डबल यूनिट कामा में सी Grade देंगे, फिर सी Grade के बाद डबल यूनिट कामा, फिर कामा, फिर इफ लगाएंगे, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर चौथा कंडीशन देंगे कि यदि हमारा percentage is greater than equal to 35 होगा तो कामा डबल यूनिट कामा में हम पास कर देंगे, फिर डबल यूनिट कामा दे के फिर आप बंद करके फिर कामा लगा के फिर डबल यूनिट कामा में अगर 35 से कम होगा तो हम फेल करेंगे, तो हम यहाँ पे फेल लिख के ब्रैकेट डबल यूनिट कामा करके जितनी बार इफ लगाया है उतनी बार क्लोज कर दीजिए। तो 1 2 3 4 क्लोज करके जैसे इंटर करेंगे आप देखिए यहाँ पे Grade आ गया। अब Grade को जैसे आप यहाँ डबल क्लिक करेंगे सब में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे 60 है तो यहाँ पे देखिए ए Grade, यहाँ पे 46 है तो यहाँ पे देखिए सी Grade, यहाँ फेल हो गया क्योंकि आपका 35 से भी कम है, यहाँ सिर्फ पास है क्योंकि 35 से ज़्यादा है लेकिन 45 से ऊपर नहीं है। अब यहाँ अगर Percentage आप चेंज करना चाहते हैं Grade तो आप यहाँ पे नंबर बढ़ा दीजिए। अब जैसे मैंने यहाँ पे 50 नंबर बढ़ाया तो देखिए ये आपका कितना आ गया 50 पे, तो ऑटोमेटिक बी Grade हो गया। तो ये बहुत ही सिंपल है, आप कैसे कैलकुलेट करेंगे आपने देखा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए। और यहाँ जो भी आप फार्मूला देखे हैं सब फार्मूला आपको मिल जाएगा एक्सेल के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ से आप इसको लिख भी सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।